इलेक्ट्रिकल बोर्ड या पावर बोर्ड या extension board ko diwal par किस प्रकार से install किया जाता है, आज की वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं और बिल्कुल practically आपको बताएंगे कि किस प्रकार से आपको install करना है। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Kb electrical maintenance में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि इस प्रकार की वीडियो हम इस चैनल पर लाते रहते हैं। तो देखिए यहाँ पर इस बोर्ड को हमें install करना है, तो यहाँ पर बोर्ड में हमने चारों साइड पर होल कर लिए हैं, जिससे हमारा जो स्क्रू है वो उसके अंदर चला जाए। तो इस प्रकार से हम होल करने के बाद क्या करेंगे, जहाँ पर भी हम इस बोर्ड को install करना चाहते हैं, लगाना चाहते हैं, तो वहाँ पर इसके जो हमने होल किए हैं उसकी मार्किंग को कर लेना होगा। इसको जो बोर्ड है उसको बिल्कुल सीधा रख करके, जिससे हमारा जो बोर्ड है वो बिल्कुल भी तिरछा ना हो। तो यहाँ पर देखिए हमने जो होल किए थे वहाँ पर हम इस प्रकार से इसकी मार्किंग को कर लेंगे। तो बोर्ड को हमने सीधा रखा और मार्किंग की, और यहाँ पर हमें ड्रिल करना है, तो इस जगह पर इस पेंसिल से हम मार्किंग कर लेंगे। तो जो हमारा ड्रिल है वो उसके अंदर ही होना चाहिए, उससे बाहर ना जाए, जिससे हमारे जो होल है वो मैच कर जाए, जो स्क्रू है हमारे वो बिल्कुल फिक्स जाए हमारे जहाँ पर हमने होल किया है। तो इस प्रकार से आपको ड्रिल मशीन से होल कर लेना है। तो आपको होल बिल्कुल सेंटर में करना है जहाँ पर आपने मार्किंग की है। तो इस प्रकार से आप प्लास्टिक की गुल्ली भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर लकड़ी की गुल्ली है हमारे पास, तो हम इसको उस साइज़ का बना लेंगे जिस साइज़ का हमारा जो होल किया है हमने, उस प्रकार की गुल्ली बना लेंगे। और यहाँ पर हमने चार स्क्रू लिए हैं जो कि हमारे डेढ़ इंची वाले हैं। तो इससे हमें उसको माउंट करना है, वहाँ पर install करना है। तो देखिए जो लकड़ी की गुल्ली है आपको इस प्रकार से वहाँ पर लगा लेनी है, फिक्स कर लेनी है। तो इस प्रकार से गुल्ली को बनाएं जिससे वो होल में बिल्कुल टाइट हो जाए, फिक्स हो जाए। तो आपको इस प्रकार से सभी गुल्लियों को वहाँ पर ठोक लेना है, फिक्स कर लेना है। और उसके बाद जो हमारा बोर्ड है, जिस बोर्ड को हम install करना चाहते हैं उसको वहाँ पर फिक्स करेंगे। और देखिए पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमें जो हमारी केबल आएगी, कनेक्शन आएगा, तो उसके लिए भी हमें यहाँ पर बोर्ड को इस प्रकार से काट लेना होगा। थोड़ी सी जितनी मोटी हमारी वहाँ पर केबल होगी उतना मोटा हम यहाँ पर कट लगाएंगे और वहाँ से वो उतना सा पीस हम बाहर निकाल देंगे, जिससे जो हमारी केबल है वो यहाँ से निकल जाए और जो हमारी सीट है वो इसके ऊपर फिक्स आ जाए। तो देखिए अब हम बोर्ड को क्या करेंगे, यहाँ पर जो हमारे स्क्रू लगा लेंगे बोर्ड में एक, और जो भी हमारी जो होल है हमने होल की है दीवार में, उसमें स्क्रू को इस प्रकार से ठोक देंगे। तो यहाँ पर अगर छोटा बोर्ड होता है तो आप दो स्क्रू लगा सकते हैं क्रॉस में, लेकिन ये बोर्ड हमारा बड़ा है तो इसके लिए हम क्या कर रहे हैं, चार स्क्रू को लगा रहे हैं, जिससे ये जो बोर्ड है वो हमारा अच्छे से टाइट हो, फिक्स हो। तो आपको इस प्रकार से ही install करना है। कोई क्या करता है, जो बोर्ड होता है उसकी ऊपर वाली सीट से ही कोई कील की वजह से वहाँ पर उसको ठोक देता है, तो ऐसा नहीं करना है। तो देखिए यहाँ पर हमने जो ग्रीन वायर है उसमें हमारा न्यूट्रल आ रहा है, तो हमने न्यूट्रल पॉइंट पर एक जगह कनेक्ट कर दिया है। और यहाँ पर रेड वायर में हमारा फेस आ रहा है, तो जो हमने वायर को डाला था पिछले वीडियो में हमने कनेक्शन बताए थे, तो उसमें अगर वो वीडियो नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे, आप वो देख सकते हैं कि इसके कनेक्शन कैसे किए जाते हैं।
तो इसके बाद देखना दो वायर हमने फेस को दे दिया है वहाँ पर इस स्विच में, और जो हमारा नीला वाला वायर था उसमें हमारा कोई भी सप्लाई नहीं आ रही तो उसको हमने वहाँ पर कट कर दिया है। और इसके बाद जो हमारा पीला वाला वायर है इसमें भी एक और फेस आ रहा है, तो हमने उसको टेप लगा के रख दिया। जैसे कहीं पर हमारा जो रेड फेस है वो नहीं आता है तो हम क्या करते हैं, बोर्ड को खोल के और जो हमारा पीला वाला वायर है उसको भी कनेक्ट कर देंगे, तो हमारी सप्लाई है वो बोर्ड में आ जाएगी। तो इस प्रकार से आपको इसको करना है और इस सीट को आप इस प्रकार से install कर सकते हैं। कोई क्या करता है, इसको सीट के ऊपर से ही कील से ठोक देता है बोर्ड को, फिर अगर कोई भी हमारा स्विच या कोई भी ख़राब होता है तो उसको खोलने के लिए हमारा जो बोर्ड है वो टूट जाता है अगर हम खोलते हैं। तो आपको ऐसे नहीं करना है, पहले जो पीछे का कवर है उसको आपको दीवार में install कर लेना है और उसके बाद छोटे से स्क्रू लेंगे फिर उसको सीट को फिक्स करने के लिए, जो कि हमारे हाफ इंची वाले होते हैं, उन स्क्रू से आप इसको टाइट कर देंगे। जैसे आपको कभी मेंटेनेंस करना है इसका तो आपको ये सिंपल ये स्क्रू को खोलेंगे और स्क्रू को खोल के आप जो भी स्विच बदलना चाहते हैं या सॉकेट बदलना चाहते हैं तो आप वो कर सकते हैं और उस प्रकार से आपको सीट को फिर से वहाँ पर लगा सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो बोर्ड है वो install हो गया है और हमने जो ऊपर की साइड जो कट लगाया था वो इसलिए लगाया था कि जो हमारी केबल है वो यहाँ पर फिक्स आ जाए और जो बोर्ड की सीट है वो भी हमारी फिक्स आ जाए। तो इस प्रकार से बोर्ड को install करना है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा इसके लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अगर आपको कोई भी क्वेश्चन या डाउट रह जाता है तब भी आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे हम कोई भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही और मिलते हैं आपसे इसी प्रकार की किसी और वीडियो में।